हेलो फ्रेंड्स, आज हम झटपट से यिप्पी नूडल्स बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसे बड़े से लेकर बच्चे सभी बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए इस डिलीशियस नूडल्स को बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा सा हमने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल ऐड कर दिया। ऑयल जब तक हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम थोड़ा जीरा ऐड कर देते हैं और यदि आपके पास मटर है तो हरा मटर ऐड कर दें। आधा कप हरा मटर डाल दिया है और इसमें थोड़ा टमाटर काट के ऐड कर दिया। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है झटपट से और इसको हमको लगभग एक से दो मिनट ही थोड़ा सा बस पकाना है और हल्का थोड़ा ही हम इसमें नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि मसाला भी ऑलरेडी हमारा स्पाइसी होता है, उसमें नमक रहता है ऑलरेडी, इसलिए हम नमक नहीं डालेंगे इसमें। तो तीन हमने नूडल्स के बंच ले लिया है तो तीन पैकेट हम इसमें मसाला ऐड कर देते हैं। तो दो पैकेट हमने अभी स्टार्टिंग में डाल देते हैं और इसको हमको भूनना वगैरह नहीं है, बस हम इसमें मसाला ऐड करेंगे और ऊपर से ये पानी डाल देंगे। तो तीन बंच हमने नूडल्स के लिए है तो तीन गिलास हमने पानी डाल दिया है। पानी को हल्का बॉइल्ड हो जाने देते हैं और जैसे ही पानी हमारा गर्म होता है तो इसमें हम ये नूडल्स के बंच डाल देते हैं और इसको मीडियम टू स्लो फ्लेम करके पकाएंगे लगभग पाँच से छः minute. Medium to slow flame करने पर ये अच्छे से पक जाएंगे, कच्चे नहीं रहेंगे और जितना भी जितना एक्स्ट्रा पानी है ये सारा एब्जॉर्ब कर लेगा। और ऊपर से हम एक और पैकेट जो मसाला था तो उसको ऐड कर देते हैं मैगी मसाले को और इसको हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। आप पाँच से छः मिनट बाद देखेंगे तो ये पूरा जितना पानी है सारा एब्जॉर्ब कर लेगा। तो ये देखिए झटपट से हमारी यिप्पी नूडल्स बनकर रेडी हो जाती है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स आप इसको एंजॉय करें।